अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो आप कैसे हैं? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। तो pragmatic का चैप्टर शुरू था, आज हम पढ़ने वाले हैं reference. What is reference? Reference is the words we use to identify things or and some direct relationship to those things. Number एक, पहले डिफिनीशन जो है उसके इन, आ, हम क्रिटिकल एनालिसिस करेंगे, बाद में हम दूसरे पे जाएंगे। तो reference अल्फाज होते हैं, हम reference वो अल्फाज होते हैं जो किसी चीज़ के पहचान कराने के लिए हम उसे इस्तेमाल करते हैं, वो अल्फाज होते हैं। और वो उस उन अल्फाज और उन चीज़ों के दरमियान एक डायरेक्ट डायरेक्ट रिलेशनशिप होता है, तो उस अमल को हम कहते हैं इन आ, ये जो डायरेक्ट रिलेशनशिप और ये अल्फाज जो होते हैं उसको हम कहते हैं reference. और दूसरे पे आते हैं, it is an act in which a speaker or a writer uses linguistic forms to enable a speaker, listener or reader to identify something. दूसरे का दो देखते हैं, reference वो अमल होते हैं जिसमें एक स्पीकर या एक राइटर, लिंग्विस्टिक फॉर्म का मतलब है अल्फाज, एक स्पीकर या राइटर लिंग्विस्टिक वर्ड्स को यूज़ करके ताकि लिसनर और रीडर जो होते हैं उसकी कुछ, इसका मकसद ये मकसद ये होता है कि लिसनर और रीडर जो होता है उसको कुछ पहचान कराए किन चीज़ सब कुछ चीज़ों का, तो इनको हम कहते हैं reference. आगे एग्जांपल पे जाते हैं, फिर ये दोनों डेफिनेशन जहन में याद जहन नशीन करके फिर आगे जाते हैं, एग्जांपल को आप समझ आ जाएगी इंशाल्लाह। एग्जांपल देखते हैं, क्रिटिकल क्रिटिकली देखते हैं, इसको समझ समझने की कोशिश करते हैं। In a restaurant one waiter can ask another, दो दो वेटर है, एक दूसरे से पूछता है where is the green salad sitting, green salad कहाँ पर बैठे हैं, and receive the reply, answer मिलता है he is sitting by the door. दूसरी दूसरा एग्जांपल पढ़ के फिर एक्सप्लेनेशन करते हैं। If you are studying linguistic form linguistic linguistics you might ask someone can I look at your Chomsky and get the response sure it's on the shelf over there. दोनों एग्जाम्पल में पढ़ते हैं, रेड जो सेक्शन है, where is the green salad sitting, एक वेटर ने ये कहा, दूसरे ने जवाब दिया वो ग्रीन सलाद जो है डोर के करीब बैठा है। ग्रीन सलाद यहाँ पर ग्रीन सलाद तो नहीं बैठ सकते ना, वर्ड्स है, तो ये ग्रीन सलाद असल में पीपल की तरफ reference है कि ये लोग लोग जो है वो कहते हैं लोग कहाँ पर बैठे हैं, यानी ग्रीन सलाद के reference देकर वो कहता है कि वो दरवाजे के करीब बैठा है, ठीक है। और दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं, can I look at your Chomsky. Chomsky का मतलब चॉम्स्की एक लिंग्विस्टिक लिंग्विस्ट है और इसने कुछ किताबें लिखी है, किताबें जो लिंग्विस्टिक किताबें लिखी है वो डेफिनेटली वो लिंग्विस्टिक बुक्स होंगे। तो वो एक एक फ्रेंड फॉर एग्जांपल आपका एक फ्रेंड है, वो कहता है कि आपका बुक में लिंग्विस्टिक का जो बुक है चॉम्स्की का हवाला दे करके देख सकता हूँ, आप उसे कहते हैं कि क्यों नहीं, श्योर, वो दर मतलब अलमारी में पड़ा है, देख ले उसे। तो तीसरे कंसेप्ट यहाँ पर है, यहाँ पर words do not refer, people refer। अल्फाज का कुछ हैसियत को कोई भी हैसियत नहीं होती, ये डिपेंड करते हैं, reference की बात हो रही है, ये डिपेंड करते हैं लोगों पर कि वो अल्फाज किस कॉन्टेक्स्ट में यूज़ करते हैं। ग्रीन सलाद का यहाँ पर क्या मतलब है? पीपल या ये एग्जांपल जो हमने पढ़े, पीपल या मेन, जो कि एक ने हवाला ग्रीन सलाद का हवाला देकर उसको पहचान कराना था पीपल का, और चॉम्स्की चॉम्स्की का हवाला देकर उसने लिंग्विस्टिक लिंग्विस्टिक बुक असल में उसके माइंड में था, लेकिन उसने चॉम्स्की को इस्तेमाल करके एज आ reference. तो reference का यही कंसेप्ट है, ये इसको जहन में रख कर reference का reference को बिल्कुल आ, आसान है, बस समझ आ जाएगी आपको ये कंसेप्ट जहन में रख कर।